Hello everyone, welcome to the channel of KV Teachers Guild. So बच्चों, आज इस वीडियो में हम Class-7 हिस्ट्री का सेकंड चैप्टर स्टार्ट करेंगे, which is New Kings and Kingdoms, नए राजा और उनके राज्य। सो मिडिएवल पीरियड में जिन थाउजेंड ईयर्स की हम बात कर रहे हैं Class-7 की हिस्ट्री में, उसके कौन से इंपॉर्टेंट किंग्स रहे हैं और उस टाइम पर कैसे नए किंगडम्स इमर्ज हुए, ये आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Many new dynasties emerged after the 7th century. 7th century के बाद बहुत सारी नई डायनेस्टीज इमर्ज हुई। Map 1 shows the major ruling dynasties in different parts of the subcontinent. Map 1 में आपको गिवन है कि इंडियन सबकॉन्टिनेंट के डिफरेंट पार्ट्स में कौन सी मेजर डायनेस्टीज रूल कर रही थी between the 7th and 12th centuries. So इस मैप को अगर आप देखेंगे, सेंट्रल इंडिया से अगर हम शुरू करें, यहाँ पर चहमान्स हैं, चौहान्स भी जिनको बोलते थे, और पृथ्वीराज चौहान इसी डायनेस्टी के थे। देन गुर्जर प्रतिहार्स, चंदेल्स, परमार्स, अगर ईस्टर्न साइड में जाए पालास, पाल्स, देन डेक्कन में राष्ट्रकूटास और सदर्न इंडिया में चोलास, चेराज एंड पांड्यास। और ये जो रेड कलर से आपको बाउंड्री गिवन है, ये फ्लक्चुएटिंग फ्रंटियर है, क्योंकि नेबरिंग जो किंग्स थे, आस पड़ोस के जो राजा थे, वो हमेशा आपस में लड़ते रहते थे, तो इनकी बाउंड्री कभी भी फिक्स नहीं रही है। इनके किंगडम की कितना, कितने पार्ट पर इन्होंने रूल किया, वो टाइम टू टाइम चेंज होता रहा है। Locate the Gurjar Pratihars, Rashtrakutas, Palas, Cholas and Chahamans, Chauhans. Can you identify the present day states over which they exercise control? ये डिफरेंट डायनेस्टीज आपको गिवन है, इनको आपको आइडेंटिफाई करना है मैप में, और आजकल यहाँ पर कौन सा स्टेट है वो बताना है। तो स्टार्ट करते हैं गुर्जर प्रतिहार्स, ये है और ये है सेंट्रल मध्य प्रदेश का एरिया। देन राष्ट्रकूटास, ये राष्ट्रकूटास है, यहाँ पर महाराष्ट्र एंड इधर थोड़ा आंध्र प्रदेश का पार्ट भी हो जाएगा। पालास, ये तो पूरा वेस्ट बंगाल है। चोलास, इसमें सदर्न कर्नाटका का थोड़ा सा पार्ट एंड तमिलनाडु होगा। नेक्स्ट इज चाहमान्स, चौहान्स, ये होगा राजस्थान का part and MP also. Okay, इनको आप लिख लेंगे। चलिए आगे आते हैं। The emergence of new dynasties, नई डायनेस्टीज कैसे इमर्ज हुई। By the 7th century there were big landlords और warrior chiefs in different regions of the subcontinent. 7th century तक इंडियन सबकॉन्टिनेंट के डिफरेंट रीजन्स में, अलग-अलग भागों में कुछ बड़े लैंडलॉर्ड, जमींदार और वॉरियर चीफ्स थे। Existing kings often acknowledge them as their subordinates और सामंत्स। राजा को भी पता था ये लोग कितने पावरफुल और रिच है, तो राजा ने उन्हें अपना सबॉर्डिनेट बना लिया, जिनको कि सामंत कहा जाता था। They were expected to bring gifts for their kings और ओवरलॉर्ड्स। तो सेंटर में राजा रूल कर रहा है और राजा के किंगडम में जितने भी ये बड़े लैंडलॉर्ड्स एंड वॉरियर चीफ्स हैं, इनको एक पर्टिकुलर एरिया दे दिया जाता था, आप इस पर रूल करिए, लेकिन टाइम टू टाइम राजा को गिफ्ट आपको पहुंचाने हैं, राजा या फिर ओवरलॉर्ड अपने स्वामी को। Be present at their courts, जब बुलाया जाएगा उनके दरबार में आपको प्रेजेंट होना होगा, and provide them with military support. और अगर युद्ध होता है किसी दूसरे किंगडम के साथ तो उनको मिलिट्री सपोर्ट भी देना होगा।
As Samants gain power and wealth, अब मिलिट्री तक रखने का राइट इनको दे दिया है राजा ने, तो जब ये बहुत पावरफुल हो गए और वेल्थ इन्होंने गेन कर ली, they declare themselves to be Mahasamant. तो उन्होंने अपने आप को महासामंत या फिर Mahamandaleshwar, the great lord of a circle और रीजन, अपने आप को महासामंत या महामंडलेश्वर घोषित कर दिया कि मैं इस सर्कल का सामंतों में भी सबसे बड़ा सामंत हूँ एंड सो ऑन, और इस तरीके से ये चलता गया। Sometimes they asserted their independence from their overlords. तो राजा ने जिसको, जिसने अपने आप को स्वामी कहा था कि मैं ओवरलॉर्ड हूँ, उन्होंने उससे अपने आप को इंडिपेंडेंट कर लिया, वो अलग हो गए उस किंगडम से और अपना एक नया किंगडम बना लिया। इस तरीके से नई डायनेस्टीज इमर्ज हुई। One such instance was that of the Rashtrakutas in the Deccan. ऐसा ही एक किस्सा डेक्कन में राष्ट्रकूट्स का भी रहा है। ये नाम हमने ऊपर मैप वन में देखा भी था और काफ़ी बड़े किंगडम पर ये रूल कर रहे थे। So initially they were subordinate to the Chalukyas of Karnataka. पहले ये कर्नाटका में चालुक्यास के सबॉर्डिनेट हुआ करते थे, उनके अंडर काम करते थे। In the mid eight century यानी कि 750 के अराउंड दंती दुर्ग अ राष्ट्रकूट चीफ, दंती दुर्ग जो कि उस टाइम राष्ट्रकूट्स के चीफ थे, ओवरथ्रू his Chalukya overlord, उन्होंने चालुक्यास की लॉर्डशिप को मानने से मना कर दिया and performed a ritual called Hiranyagarbha, और एक रिचुअल परफॉर्म किया, एक यज्ञ किया जिसका नाम था Hiranyagarbha, which literally means the golden womb. When this ritual was performed with the help of Brahmins, जब ये रिचुअल किया जाता है ब्राह्मण्स की हेल्प से, it was thought to lead to the rebirth of the sacrificer as a Kshatriya even if he was, uh, he was not one by birth. अगर कोई पर्सन बाय बर्थ क्षत्रिय नहीं है और वो इस, uh, हिरण्यगर्भ रिचुअल को परफॉर्म करता है तो ऐसा माना जाता है कि सेक्रीफाइसर का रीबर्थ हुआ है, उसका पुनर्जन्म हुआ है एज क्षत्रिय। हो सकता है रूल करने के लिए उस टाइम पर क्षत्रिय होना ज़रूरी हो, लेकिन राष्ट्रकूट, अ, बाय बर्थ क्षत्रिय ना हो, तो इसीलिए दंती दुर्ग ने ये रिचुअल परफॉर्म किया और राष्ट्रकूट्स को एक नई डायनेस्टी के रूप में स्थापित किया। Other cases, men from enterprising families use their military skills to carve out kingdoms. बाकी दूसरे केसेस में एंटरप्राइजिंग फैमिलीज यानी कि डेयरिंग और हार्ड वर्किंग फैमिलीज के जो लोग थे उन्होंने उनकी मिलिट्री स्किल्स को यूज़ किया नए नए किंगडम्स को बनाने में। जैसे कि कुछ एग्जाम्पल्स आपको दिए हैं, कदम डायनेस्टी के मयूर शर्मन एंड गुर्जर प्रतिहार डायनेस्टी के हरिचंद्र, ये दोनों ही ब्राह्मण्स थे who give up their traditional professions. अब ब्राह्मण्स का क्या काम था उस टाइम पर? रिचुअल्स परफॉर्म करना, यज्ञ कराना, शास्त्रों को पढ़ना। तो उन्होंने इस काम को गिव अप किया, छोड़ दिया एंड टुक टू आर्म्स, और शस्त्रों को अपना लिया, सक्सेसफुली स्टैब्लिशिंग Kingdoms. और दोनों ने ही सक्सेसफुली दो किंगडम स्टैब्लिश किए, कदम किंगडम जो कि कर्नाटका में स्टैब्लिश हुआ एंड गुर्जर प्रतिहार इन राजस्थान।
Respectively. Next is administration in the kingdoms. In kingdoms में एडमिनिस्ट्रेशन, शासन कैसे होता था? Many of these new kings adopted high sounding titles. इनमें से बहुत सारे राजाओं ने अपने आप को कुछ बढ़ा चढ़ा के हाई साउंडिंग जो टाइटल्स थे वो दे दिए, सच एज महाराजाधिराज, सभी राजाओं में सबसे great, overlords of king, kings जो हैं, राजा जो है उनका भी ओवरलॉर्ड यानी कि स्वामी। Then, uh, Tribhuvan Chakravartin, lord of the three worlds, तीनों वर्ल्ड्स के स्वर्ग, धरती और पाताल के लॉर्ड स्वामी अपने आप को बोला त्रिभुवन चक्रवर्तिन, एंड सो ऑन, और भी बहुत सारे ऐसे टाइटल्स थे। हाउएवर, जबकि in spite of such claims, ऐसा क्लेम करने के बाद भी they often shared power with their Samants as well as with association of peasants, traders and Brahmins. तो अपने आप को महाराजाधिराज, राजाओं के भी राजा बता रहे हैं, तीनों लोगों के स्वामी बता रहे हैं, उसके बाद भी ये सामंत्स के साथ अपनी पावर शेयर करते थे और जो पीजेंट्स, ट्रेडर्स, पीजेंट्स यानी कि किसानों का, व्यापारियों का और ब्राह्मण्स की जो एसोसिएशन थी उसके साथ अपनी पावर को शेयर करते थे। In each of these states, इन सभी राज्यों में resources were obtained from the producers. अब राजा के पास चीज़ें कहाँ से आएगी? वो जो प्रोड्यूसर्स हैं उनके किंगडम में जो चीज़ें बना रहे हैं उनसे रिसोर्सेज ऑब्टेन करते थे, that is peasants, किसान जो कि फसल उगाते थे, कैटल कीपर जानवरों को रखने वाले, एंड आर्टिसंस जो कि कारीगर थे, आर्टिस्टिक वर्क करते थे, who were often persuaded और compelled to surrender part of what they produced. और इन लोगों को अक्सर, अ, फोर्स किया जाता था कि जो भी आपका प्रोडक्शन है, जो भी आप प्रोड्यूस कर रहे हैं, उसका एक पार्ट आपको सरेंडर करना है, राजा को देना है। Sometimes these were claimed as rent, तो कई बार इसको रेंट बोला जाता था कि रेंट के फॉर्म में आप देना है, due to a lord who asserted that he own the land, क्योंकि ये मेरा किंगडम है, यहाँ की सारी ज़मीन मेरी है, तो आप क्योंकि इस पर फसल उगा रहे हैं, कैटल को रख रहे हैं, तो इसीलिए एज रेंट आपको कुछ पार्ट, अ, किंग को देना होगा। Revenue was also collected from traders, और व्यापारी भी जो थे उनसे रेवेन्यू का एक पार्ट कलेक्ट किया जाता था। 400 taxes. The inscriptions of the Cholas who ruled in Tamil Nadu refers to more than 400 terms for different kinds of taxes. Cholas का एक इंस्क्रिप्शन है, इंस्क्रिप्शंस हम बोलते हैं पत्थरों को, अ, कार्व करके जो चीज़ें लिखी जाती थी उस टाइम पर। सो तमिलनाडु में चोलास ने रूल किया है और उस इंस्क्रिप्शन में 400 से ज़्यादा डिफरेंट टाइप के टैक्सेस के बारे में बताया हुआ है जो कि राजा कलेक्ट किया करता था। The most frequently mention tax is vetti. सबसे ज़्यादा जो मेंशन किया गया उस इंस्क्रिप्शन में वो है vetti, taken not in cash but in the form of force labour. अगर आपके पास पैसा नहीं है, आप कैश नहीं दे सकते, तो फोर्सफुली उन लोगों से काम कराया जाता था टैक्स की फॉर्म में। एंड कदमाई और लैंड रेवेन्यू, लैंड से जो भी रेवेन्यू आपको हो रहा है उसका एक पार्ट आपको किंग को देना होगा। इस टाइप के टैक्स को कदमाई कहा जाता था। These were also, there were also taxes on thatching the house. House के ऊपर, ऊपर अगर आप रूफ डाल रहे हैं बांस की, छत बना रहे हैं उसके ऊपर भी आपको टैक्स देना है सरकार को। The use of ladder to climb palm tree, अगर आप पाम ट्री पर चढ़ने के लिए, क्योंकि बहुत बड़ा पेड़ होता है, आपने सीढ़ी बनाई है तो उसके लिए भी आपको टैक्स देना है सरकार को। Cess on succession of family property, अगर फैमिली प्रॉपर्टी आपके फादर फोर फादर्स से आपके पास आ रही है तो उसके लिए भी, उस प्रोसेस के लिए भी आपको सरकार को सेस देना होगा एट्सेट्रा। तो इतने टाइप के टैक्सेस उस टाइम के किंग्स कलेक्ट किया करते थे। These resources were used to finance the king's establishment as well as for the construction of temples and forts. ये जो रिसोर्सेज कलेक्ट किए जाते थे टैक्स की फॉर्म में, इनको यूज़ किया जाता था राजा के खर्चों को फाइनेंस करने के लिए, प्लस टेम्पल्स, मंदिरों को और किलों को बनवाने के लिए। They were also use to fight wars, इनको युद्ध लड़ने के लिए भी यूज़ किया जाता था, which were in turn expected to lead to the acquisition of wealth in form of plunder and access to land as well as trade routes. अभी राजा युद्ध पर, वॉर्स पर इतना पैसा खर्च क्यों करते थे? क्योंकि अगर आप जीत गए तो बहुत सी वेल्थ आप फिर से एक्वायर कर सकते हैं, पैसा आपको मिलेगा in form of plunder. Plunder यानी कि लूट, जो एरिया को आपने जीता है वहाँ पर फिर वो प्लंडर किया करते थे और वेल्थ एक्वायर करते थे। जो जीता हुआ एरिया है उसकी लैंड, ज़मीन अपनी हो जाती थी, as well as trade routes, और एक तरीके से ट्रेडिंग के लिए व्यापारियों को रूट्स मिल, नए रूट्स मिल जाते थे। The functionaries for collecting revenue were generally recruited from influential families. Revenue को कलेक्ट करने के लिए जिन लोगों को रिक्रूट किया जाता था, काम पर रखा जाता था, वो बहुत इन्फ्लुएंशियल रिच फैमिलीज से होते थे। And position were often hereditary, और फिर ये पोजीशन जनरली हेरिडेटरी हो जाती थी। अगर किसी के फादर है इस रेवेन्यू कलेक्शन में तो फिर उनका सन होगा, and then so on. This was true about the army as well, और आर्मी के लिए भी यही था, ये भी हेरिडेटरी होती थी, इन्फ्लुएंशियल फैमिलीज के लोग ही आर्मी रखते थे। इन मेनी केसेस, बहुत सारे केसेस में close relatives of the king held these positions. जो किंग के क्लोज रिलेटिव्स थी ये पोजीशन उनको दी जाती थी, रेवेन्यू कलेक्ट करने वाली और आर्मी को रखने वाली। Next is prashastis and land grants. Prashastis के बारे में सिक्स क्लास में भी हमने पढ़ा है, ये राजा लिखवाया करते थे डॉक्यूमेंट्स जिसमें कि क्या काम उन्होंने किए, कौन से वॉर्स लड़े, वो सब लिखा होता था। बेसिकली अपनी तारीफें ही वो लिखवाते थे उसमें। So prashastis contain details that may not be literally true, word by word वो सभी डिटेल्स ट्रू हो जो प्रशस्ति में लिखी गई है, ऐसा नहीं था। But they tell us how rulers wanted to depict themselves, लेकिन इन्हें पढ़ के हमें ये ज़रूर पता लगता है कि राजा अपने आप को कैसा दिखाना चाहते थे। As valiant victorious warriors for example, जैसे कि वो प्रशस्ति में बताते थे अपने आप को कि हम बहुत वेलिएंट साहसी है, विक्टोरियस वॉरियर्स हैं, बहुत सारे वॉर हमने जीते हैं। These were composed by learned Brahmins, और जो विद्वान ब्राह्मण्स थे उस टाइम के, ये उनके द्वारा लिखी जाती थी प्रशस्तियाँ। Who occasionally help in the administration, और ये ब्राह्मण्स कभी-कभी एडमिनिस्ट्रेशन में भी हेल्प किया करते थे।
The achievements of Nagabhata, Nagabhata की उपलब्धियाँ, achievements. Many rulers describe their achievements in prashastis. बहुत सारे रूलर्स प्रशस्तीज में अपने जो अचीवमेंट्स है वो लिखते थे। You read about Prashasti of Gupta ruler Samudragupta की प्रशस्ति हमने सिक्स क्लास में पढ़ी भी थी। One Prashasti written in Sanskrit and found in Gwalior Madhya Pradesh describes the exploits of Nagabhata a Prati Pratihara king. Pratihara king रहे हैं नागभट्ट, उन्होंने अपनी एक प्रशस्ति लिखवाई है संस्कृत में जो कि हमें मिल, मिली है मध्य प्रदेश के ग्वालियर से। किन कामों का वर्णन उन्होंने किया वो अभी देखते हैं। उसमें लिखा गया है the kings of Andhra, Saindhav Sindh को कहा जाता था उस टाइम पे, Vidarbha part of Maharashtra and Kalinga Orissa का पार्ट है, fell before him even as he was prince. कि जब नागभट्ट एक प्रिंस ही था, एक राजकुमार ही था, राजा भी नहीं बना था, तब यहाँ इन सभी देशों के राजा जो है वो सब उनके आगे धाराशाही थे बिल्कुल। He won a victory over Chakrayudha the ruler of Kannauj. Kannauj के रूलर थे चक्रयुध, उन्होंने उनके खिलाफ वॉर में विक्ट्री उन्हें मिली, वो जीत हासिल उन्होंने की। He defeated the king of Vanga part of Bengal, Bengal का एक पार्ट था वंग, उन्होंने उसके राजा को डिफीट किया, हराया। Next is Anarta part of Gujarat, then Malwa part of Madhya Pradesh. ये बताया हुआ है कहाँ कहाँ के रूलर्स को उन्होंने डिफीट किया है। किरात फॉरेस्ट पीपल, यहाँ के लोगों को भी उन्होंने हराया है वॉर में। एंड तुरुष्क टर्क्स जो थे, टर्की से जो आए थे वहाँ के, वहाँ के किंग्स को। Then Vatsa Matsya both kingdom in North India. तो ये सब लिखा लिखा गया उनकी प्रशस्ति में कि इन इन किंग्स को उन्होंने डिफीट किया है और ये यहाँ के लोग तो पहले ही उनके राजा बनने से पहले ही जब वो प्रिंस ही थे तो ही उनके सामने घुटने टेका करते थे। Kings often rewarded Brahmins by grant of lands. राजा अक्सर ब्राह्मण्स को एज ग्रांट लैंड दिया करते थे, ज़मीन देते थे। These were recorded on copper plates, और इनको ऐसे कॉपर प्लेट्स के ऊपर रिकॉर्ड किया जाता था कि इस ब्राह्मण को कितनी लैंड दी गई है, which were given to those who receive the land. और जिसको ये ज़मीन मिल रही थी इस पर लिख के फिर वो उन्हें दिया जाता था कि ये आपकी लैंड है, एज ग्रांट हमने आपको दी है। This is a set of copper plates. यहाँ पर बहुत सारी कॉपर प्लेट्स आपको दिखाई दे रही है, recording a grant of land made by a ruler in the ninth century में एक रूलर थे जिन्होंने लैंड ग्रांट किया। रिटर्न पार्टली इन संस्कृत, इसमें कुछ चीज़ें संस्कृत में लिखी गई हैं, एंड पार्टली इन तमिल, कुछ पार्ट तमिल में लिखा गया है। The ring holding the plates together is secured with the royal seal. यहाँ पर ये जो एक रिंग बनाई गई है जिसमें ये सारी प्लेट्स हैं, इसमें यहाँ पर सील लगी होती थी, मोहर लगी होती थी, royal seal, to indicate that this is an authentic document. ये बताने के लिए एक ऑथेंटिक डॉक्यूमेंट है कि जब उस ज़मीन पर वो जो ब्राह्मण है वो जाए, वहाँ के लोग देखें तो उन्हें पता लगे कि एक्चुअली में लैंड अब इनकी हो गई है।
What was given with the land, land के साथ और क्या क्या दिया जाता था। This is part of the Tamil section of a land grant given by the Cholas. Chola king ने किसी ब्राह्मण को लैंड ग्रांट की होगी तो उसमें जो तमिल पार्ट है लिखा गया था वो आपको यहाँ पर दिया हुआ है। We have demarcated the boundaries of the land, हमने लैंड की बाउंड्री, अ, को डिमार्केट कर दिया है, यानी कि निशान वहाँ पर लगा दिए हैं। By making earthen embankment, earthen मिट्टी से एम्बैंकमेंट बना दी है, as well as by planting thorny bushes, और वहाँ पर कुछ कटीली झाड़ियाँ भी लगा दी है उसके चारों तरफ जो ज़मीन आपको दी जा रही है। This is what the land contains. अब उस लैंड में क्या क्या है? फ्रूट बियरिंग ट्रीज हैं, वाटर लैंड है, गार्डन्स हैं, ऑर्चार्ड्स हैं, trees, wells, open space, pasture land चराने के लिए जानवरों को, एक विलेज भी है, एंट हिल्स हैं, प्लेटफॉर्म्स हैं, canal, ditches, rivers, silt laden land, tanks, granaries, fish pond, beehives and deep, uh, deep lakes. बहुत बड़ी लैंड रही होगी जिसमें इतनी सारी चीज़ें, तो सब चीज़ें उस पर लिखी जाती थी कि हम क्या दे रहे हैं आपको, उस लैंड के ऊपर क्या-क्या चीज़ें हैं। He who receive the land can collect taxes from it. जिसको ये लैंड मिली है, जिस ब्राह्मण को, वो इससे लैंड कलेक्ट कर, अ, सॉरी, टैक्स कलेक्ट कर सकता था इस लैंड पर। He can collect the taxes imposed by judicial officers as fine. जो फाइन इम्पोज किए हैं जुडिशियल ऑफिसर ने, वो भी यही कलेक्ट करेगा अभी जिसको ये लैंड मिली है। The tax on betel leaves, पान के पत्तों पर भी उस टाइम टैक्स लगाया जाता था। दैट ऑन वुवन क्लोथ्स, जो क्लोथ्स वीव करते थे, बुने हुए जो कपड़े थे उनके ऊपर टैक्स लगाया गया था। As well as on vehicles, vehicles के ऊपर, यानी कि जितने भी टैक्सेस लगाए गए हैं उस पर्टिकुलर एरिया में, वो अब यही कलेक्ट करेगा जिस पर्सन को ये लैंड ग्रांट की गई है। He can build large rooms, rooms वहाँ पर वो बना सकता है with upper stories made of baked bricks, पक्की ईंटों से। He can get large and small well dug, और वेल कुएँ वहाँ पर खुदवा सकता है, छोटे या बड़े। He can plant trees and thorny bushes, trees plant कर सकता है, कटीली झाड़ियाँ उगा सकता है। Then if necessary he can get canal constructed for irrigation, irrigation के लिए, सिंचाई के लिए कैनाल्स बना सकता है और नहरें, अ, जो है वो कंस्ट्रक्ट करा सकता है। He should ensure that water is not wasted, लेकिन ध्यान रखना है कि पानी वेस्ट ना हो। And the embankments are built, और एम्बैंकमेंट्स जो है चारों तरफ वो बनी रहे, पता रहे कि कितनी लैंड है उसके अंडर में। Unusual for the 12th century was a long Sanskrit poem containing the history of kings who ruled over Kashmir. So Kashmir में जिन, अ, Kings ने रूल किया है उनके बारे में संस्कृत में एक पोएम लिखी गई थी ट्वेल्थ सेंचुरी में, जो बाकियों से थोड़ी अलग थी। It was composed by the author named Kalhana. एक ऑथर थे जिनका नाम था कल्हण, उन्होंने इसको कंपोज किया है। He used a variety of sources, और लिखने के लिए उन्होंने बहुत सारे सोर्सेज को रेफर किया, including inscriptions, documents, eye witness accounts जो लोगों ने जो देखा था वहाँ पर, and earlier histories to write his, to write his account. Unlike the writers of Prashastis, he was often critical about rulers and their policies. So जैसे उस टाइम पर जो प्रशस्ति लिखा करते थे ये बिल्कुल उनसे अलग था, उनके जैसा नहीं था। वो अक्सर रूलर्स और उनकी जो पॉलिसीज थी उनके बारे में बहुत क्रिटिकल थे, उनको बहुत क्रिटिसाइज किया करते थे। Next is warfare for wealth. Wealth के लिए, धन के लिए युद्ध, वॉरफेयर।
You may have noticed that each of these ruling dynasties was based in a specific region. एक पर्टिकुलर रीजन में ये सभी रूलिंग डायनेस्टीज रूल किया करती थी। एट द सेम टाइम, और उसी टाइम पर they try to control other areas, आसपास के एरियाज को भी वो अपने कंट्रोल में लेने की कोशिश करती थी। One particularly prized area was the city of Kannauj in Ganga valley, और एक बहुत इंपॉर्टेंट एरिया था इस टाइम पर गंगा वैली में कन्नौज। फॉर सेंचुरीज, लगभग सौ सालों तक, कई सौ सालों तक, rulers belonging to Gurjar Pratihara, Rashtrakutas and Pal dynasty fought for control over Kannauj. ये तीनों जो डायनेस्टीज थे ये आपस में लड़ते रहे इस एरिया पर कंट्रोल करने के लिए, क्योंकि गंगा वैली में था तो बहुत फर्टाइल होगा, फर्टिलिटी बहुत ज़्यादा होगी, प्रोडक्शन ज़्यादा होता होगा, लोग यहाँ पर रिच होंगे। Because, uh, there were three parties in this long drawn conflict, क्योंकि इस कॉन्फ्लिक्ट में तीन पार्टीज इन्वॉल्व, इन्वॉल्व थी। Historian often describe it as the tripartite struggle. तो हिस्टोरियन इसको ट्राईपार्टाइट स्ट्रगल बोलते हैं, थ्री पार्टीज के इन्वॉल्व होने की वजह से। कौन सी तीन पार्टीज थी? Gurjar Pratihara, Rashtrakutas and Pal dynasty. ये देखिए, ये है कन्नौज, और कौन सी तीन पार्टीज थी? Pals, then Gurjar Pratihara and Rashtrakutas, जो कि डेक्कन में रूल कर रहे थे, लेकिन इतने ऊपर इस पार्ट को वो फिर भी कंट्रोल करना चाह रहे थे। As we will see, rulers also tried to demonstrate their power and resources by building large temples. आप अपनी बुक में 62 टू 66 पेज पर देखेंगे कि उस टाइम के जो रूलर्स थे वो अपनी पावर को, रिसोर्सेज को डेमोन्स्ट्रेट किया करते थे, उसका दिखावा किया करते थे बड़े-बड़े टेम्पल्स बनवाकर, जिसके किंगडम में जितना बड़ा टेम्पल उसको उतना ही पावरफुल माना जाता था। So when they attack one another's kingdom, तो जब वो एक दूसरे के राज्य पर हमला करते थे, they often chose to target temple. सबसे पहले टेम्पल्स को ही टारगेट करते थे, which were sometimes extremely rich, जो कि कभी-कभी बहुत वेल्दी और रिच होते थे। You will read more about this in chapter 5 में हम और डिटेल में इसके बारे में पढ़ेंगे। One of the best known of such ruler is Sultan Mahmud Ghazni of Afghanistan. इसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल सुल्तान महमूद गजनी का है, जो कि अफगानिस्तान से था। He ruled from 997 to 1030 and extended control over part of Central Asia, Iran and northwestern part of the subcontinent. So, uh, Asian subcontinent के north western part, Central Asia और ईरान तक इसका जो किंगडम था उसका एक्सटेंशन इसने किया और 30 साल से ज़्यादा वहाँ पर रूल किया, 997 से 1030 तक। He raided the subcontinent almost every year, और हर साल इंडियन सब कॉन्टिनेंट पर ये रेड किया करता था। His targets were wealthy temples, और उसका टारगेट हमेशा वेल्दी टेम्पल्स ही रहते थे, including that of Somnath Gujarat. Somnath के बारे में आपने सुना होगा, ये पूरा सोने से बना हुआ था, तो इस पर भी उसने अटैक किया था। Uh, much of the wealth Mahmud carried away was used to create a splendid capital city at Ghazni. और गजनी में इसने अपनी कैपिटल सिटी को इतना आलीशान बना दिया, वो कैसे, यहाँ से जितनी भी वो वेल्थ लेके गया था उसको यूज़ करके।
Sultan Mahmud was also interested in finding out more about the people he conquered. जिन लोगों को उन्होंने उसने कॉन्कर किया है उनके बारे में भी वो जानने में इंटरेस्टेड था। And entrusted a scholar named Al Biruni to write an account of the subcontinent. और उसने एक पर्सन को अपॉइंट किया जिनका नाम था अल बरूनी। ये एक स्कॉलर था कि यहाँ पर जो लोग हैं उनके बारे में तुम्हें लिखना है। This Arabic work known as Kitab ul Hind, और किताब उल हिंद में अल बरूनी ने इसके बारे में लिखा है, remain an important source for historians, और हिस्टोरियंस के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट सोर्स है ये book. He consulted Sanskrit scholars to prepare his account, और अल बरूनी ने बहुत सारे संस्कृत स्कॉलर्स को, विद्वानों को भी कंसल्ट किया अपनी ये किताब लिखने में। Other kings who engaged in warfare included the Chahmans, later known as Chauhans, who ruled over the region around Delhi and Ajmer. बाकी जो कुछ और भी किंग्स थे जो इस टाइम पर वॉरफेयर में एंगेज थे, लड़ाइयाँ कर रहे थे, उसमें एक नाम आता है चहमान, चहमान्स का, जिनको बाद में चौहान्स के नाम से जाना गया। बहुत ब्रेव इनको माना जाता था और ये रूल कर रहे थे दिल्ली और अजमेर के कुछ रीजन्स पर। They attempted to expand their control to west and the east. इन्होंने वेस्ट और ईस्ट दोनों तरफ अपने, अ, जो किंगडम है उसके कंट्रोल को एक्सपैंड करने की कोशिश की। Where they were opposed by the Chalukyas of Gujarat, जहाँ पर वेस्ट में गुजरात में चालुक्याज ने इनको अपोज किया, and Gahadwals of western UP, western UP में जो गहडवाल किंगडम थे दूसरी तरफ उन्होंने इनको अपोज किया। The best known Chahaman ruler was Prithviraj three. सबसे बेस्ट नोन जो चहमान डायनेस्टी के रूलर रहे हैं वो थे पृथ्वीराज थ्री, जिन्होंने रूल किया 1168 to 1192, almost 25 years, who defeated an Afghan ruler named Sultan Muhammad Ghori in 1191, जिन्होंने कि एक अफगान रूलर आए थे इंडिया में प्लंडर करने के लिए, सुल्तान मोहम्मद गोरी, 1191 में पृथ्वीराज ने उनको हरा दिया, लेकिन next year he lost to him the very next year in 1192 में फिर से वो वापस आए और इस बार मोहम्मद गोरी जीत गया था। Next is a closer look the Cholas. अभी चोलास को हम और क्लोजली देखेंगे और डिटेल में इनके बारे में पढ़ेंगे, बट ये हम करेंगे पार्ट 2 में। अभी के लिए इतना ही। होपफुली यहाँ तक चैप्टर आप सभी को क्लियर हो। Okay, thank you so much for watching.